दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपको तेलकू फिल्म इंडस्ट्री के मशहूर एक्टर पवन कल्याण के बारे में बात करने जा रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले। दोस्तों पवन कल्याण का जन्म दोसी दंबर 1971 को आंधर प्रदेश में हुआ था। उनके पीता का नाम कौनिडेला वैंकेट राव और मा का नाम अंजना देवी है। दोस्तों बचपन से ही वे नाटको में अभिने क्या करते थे और वही से उनका सपना एक्टर बनने का हुआ। और 1996 में फिल्म अकड़ा अमाई इकड़ा अबाई से अपने एक्टर बनने की शुरुआत की। लेकिन जिस फिल्म ने उन्हें साउथ इंडस्टरी का सुपर स्टार गना दिया था वैती थी थोली प्रेमा जो की 1998 में रिलीस हुई थी। इसे फिल्म के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया था साथ ही उनकी इसे फिल्म को तेलगू बेस्ट फिल्म फ गोपाला और भिमला नायक है जिसके लिए उन्हें साथ नंदी अवार्ड से हासिल हैं। दोतो साल 2001 में पवन कल्यान ने नंदनी से शादी रचाली। लेकिन उनकी शादी की तीन साल बाद उनकी और को स्टार रेनुर देसाई की लेविन रिलेशन्शिप की अफमाहे मीड में शावत्रफ फैल गई जिस वज़े से उनकी वाइफ ने उनके उपर एक्स्ट्रा मैटेरियल अफैर का केस कर दिया था। और लंबे समय तक केस चलने के बाद साल 2008 में दोनों का तलाक हो गया था जिसके लिए उन्हें 5 करोड एलिमनी भी देनी पड़ी थी और तलाक के उन्होंने रेणु देसाई से भी दूसरी शादी कर ली थी खालाकि उनकी यह शादी भी लंबे समय तक नहीं टकी और साल 2013 में अन्ना लेजवान से तीशरी शादी कर ली दोस्तों पवन कल्यान आज तेल्गू फिल्म इंडस्ट्री के पावर स्टार के नाम से भी जाने ज लखा गया आपको बता दें पवन कल्यान एक सफल एक्टर और राजनेता होने के साथ साथ कराटे के ब्लैक बेल्ट होल्डर भी है और एक फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार चुरंजीवी के रिस्तेदार भी है पवन कल्यान उनके सगे छोटे भाई है दोस्तों आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरू बताएगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरू कीजिएगा इसे के साथ बाई बाई मिलते हैं नेक्स वीडियो में